नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Sarvodaya online classes में। प्यारे बच्चों, आप सभी को मालूम है कि आपका क्लास इलेवेंथ का सभी विषय का मॉडल सेट आ चुका है टर्म टू के एग्ज़ाम के लिए। तो उसी क्रम में हम आज जो है सो आपके हिंदी इलेक्टिव के सेट वन का solution लेकर के आ चुके हैं। कसम से इतना मेहनत लगा है ना कि क्या बोले। तो बस आप लोग से एक प्रार्थना है कि आप लोग अगर वीडियो अच्छा लगेगा इसको लाइक कर दीजिएगा और कमेंट जरूर कर दीजिएगा कि आप लोग कहाँ से हैं कि नहीं, ताकि हमको अनुमान आवे कि हाँ आप लोग इस स्थान से वीडियो को देख रहे हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो आपका जो खंड का था वहाँ क्वेश्चन नंबर वन आपका था एक गद्यांश थे। गद्यांश आपका दिया हुआ था जिसको नहीं लिखे हैं, और उससे सवाल था मेरा पहला कि जीवन की सर्वोत्तम नीति किसे कहा गया है। तो गद्यांश के आधार पर हम ईमानदारी को कह सकते हैं। ख में था गांधी और कबीर किसके उदाहरण हैं, तो गांधी और कबीर जी जो हैं वो ईमानदार और सत्यवादी लोगों के उदाहरण हैं। सवाल आपका आगे था कि जीवन में सफल होने के लिए मनुष्य को क्या करना चाहिए, तो उसे ईमानदारी अपनाना चाहिए। इसी में क्या देखते हैं कि आपको आता अथवा में एक पद्यांश से कविता रहेगा, सवाल उससे रहेगा, तो इसमें आप केवल एक ही बनाना है, आ तो गद्यांश बनाइए आ तो पद्यांश बनाइए। देखते हैं अथवा में क में है कि पद्यांश में सच किसे कहा गया है, तो पद्यांश में सच जो है वो संघर्ष को कहा गया है। क है नयन का नीर क्या क्या अर्थ है, तो इसका अर्थ होता है आंख का आंसू। ग है उपयुक्त पद्यांश के लिए उपयुक्त शीर्षक दीजिए, तो तुम्हारा इसका शीर्षक हो जाएगा सच। ये था आपका खंड का, जिसमें आपका जो है सो गद्यांश या पद्यांश से क्वेश्चन रहेगा, उसमें केवल आपको एक ही टच करना है। खंड ख की बात करेंगे तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टू है जिसमें लिखा गया है किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर दें। तो प्रश्न का आता है उसमें आपको लिखना है किसी एक विषय पर निबंध। आपका पहला था अनुशासन का महत्व, इसके बारे में लिख चुके हैं। यहाँ पर हम क्या देखते हैं यहाँ पर कि जो अनुशासन है वो दो शब्दों से मिलकर बना है, अनु प्लस शासन। इसमें अनु का अर्थ अच्छा या आदर्श है तथा शासन का अर्थ है किसी नियम या कानून से है। अतः अनुशासन को परिभाषित करते हुए हम यह कह सकते हैं कि एक व्यक्ति को अच्छे आदर्श नियम कानून के अंतर्गत रहना ही अनुशासन कहलाता है। हमारे जीवन में हर एक काम के लिए बेहतर अनुशासन की आवश्यकता होती है, क्योंकि अनुशासन के अभाव में जीवन पूरी तरह से नष्ट हो जाएगा। अतः हमारे जीवन में अनुशासन का बहुत ही अधिक महत्व है।
जिसे निम्न बिंदुओं से समझ सकते हैं। पहला है विद्यार्थी जीवन में अनुशासन का महत्व। इसमें क्या देखते हैं कि अच्छे विद्यार्थी को हमेशा अनुशासन में रहना चाहिए। अनुशासन का पालन करके ही एक अच्छा विद्यार्थी बना जा सकता है। अच्छे विद्यार्थी को सुबह जल्दी उठना चाहिए, उसे बड़ों का सम्मान करना चाहिए, उसे झूठ नहीं बोलना चाहिए। ये सारे कार्य ही तो अनुशासन है। संसार के प्रत्येक महान व्यक्ति का जीवन अनुशासित रहा। अनुशासन के बिना कोई व्यक्ति महान नहीं बन पाता है। अतः विद्यार्थी जीवन में अनुशासन का होना बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि अनुशासन के बिना जीवन की परिकल्पना भी नहीं कर सकते। अगला मेरा यहाँ पॉइंट है अनुशासन के नियम। तो हम क्या देखते हैं, अनुशासन का कोई सैद्धांतिक शिक्षा नहीं है, बल्कि यह व्यवहारिक शिक्षा है और व्यवहार के माध्यम से ही अनुशासन का परिचय दे सकते हैं। हमें अपने जीवन को अनुशासित बनाने के लिए निम्न कार्य करना चाहिए। कौन कार्य है? पहला, एक संतुलित और नियमित दिनचर्या का पालन करना चाहिए। आगे है, अपने से छोटे एवं बड़े लोगों का आदर सम्मान करना चाहिए। सारे कार्य समय पर पूरी करना चाहिए और व्यर्थ कार्यों से दूर रहना चाहिए। आगे है, बुरी आदतों और बुरी कार्यों से दूर रहना चाहिए, क्रोध नहीं करना चाहिए। देखते हैं अनुशासन के लाभ। एक व्यक्ति अपने दैनिक जीवन में अनुशासन के इन सारे कार्यों को अपना लेता है तो उसे लाभ अवश्य मिलता है, जिससे वह सबका आदर्श बन जाता है। साथ ही साथ उसे अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में काफ़ी सहायता मिलती है। मेरा चार पॉइंट हो गया, लास्ट में डालेंगे निष्कर्ष। यहाँ पर क्या देखें, इस प्रकार हमने यह जाना कि अनुशासन का अर्थ जीवन के अच्छे नियम कानून से है, जिसे जीवन में अवतरित करने से हमारे जीवन काफ़ी मनोरंजक एवं आनंदमयी हो जाता है, जिस कारण से हम कई ऊंचाइयों को भी छू सकते हैं। अब यहाँ ध्यान देने वाली बात है निबंध में कि पढ़ाए थे आप लोग को ऑफलाइन क्लास में या ऑनलाइन में शायद नहीं पढ़ाए होंगे तो पढ़ा देंगे कि निबंध को हमको लिखने का एक तरीका होता है, ठीक है। यहाँ पर हमको कभी भटकना नहीं है उस पॉइंट से, हमको उसमें बंद के रहना है। और आपका अगर यहाँ पर निबंध आएगा पाँच नंबर का तो प्रयास करेंगे कि हमको इसको एक से डेढ़ पेज में समाप्त कर देना है। उसके अलावे चार से पाँच पॉइंट देना ही देना है, ये आपका नियम कहता है। चलिए देखते हैं, मेरा इसी के अथवा में था मेरे प्रिय रचनाकार। अब यहाँ पर इसके बारे में देखते हैं तो लिखे हैं, वैसे तो इस पृथ्वी लोक में कई महान महान रचनाकार हुए हैं जिन्होंने एक से बढ़कर एक कृतियाँ रची है, लेकिन इन सभी में मुझे कोई भाता है तो वह है गोस्वामी तुलसीदास। यानी हम यहाँ पर जो है वो गोस्वामी तुलसीदास के बारे में लिखें चूँकि यह मेरे प्रिय रचनाकार है।
आगे लिखे हैं कि गोस्वामी तुलसीदास मेरे ही नहीं कई और लोगों के प्रिय रचनाकार हैं, जिन्होंने रामचरितमानस जैसी हिंदी की सर्वश्रेष्ठ महाकाव्य की रचना की और उसी की इन लोकप्रियता के कारण आज हम उनके जन्म दिवस पर तुलसी जयंती मनाते हैं। अब देखते हैं इनके जीवन परिचय के बारे में। तो क्या देखते हैं कि तुलसीदास के जीवन के बारे में यानी इनके जन्म के बारे में काफ़ी मतभेद हैं, लेकिन बहुमत के आधार पर यह माना जाता है कि उनका जन्म उत्तर प्रदेश के बांदा जिले के राजपुर गांव में हुआ था। उनके आरंभिक जीवन में अनेक कष्ट आए, परंतु वे कष्ट के कारण कभी अपने जीवन से समझौता नहीं किए और काशी जाकर उन्होंने अनेक शास्त्रों का अध्ययन किया और आगे चल कर के वे विद्वान बन गए। और क्या देखते हैं कि तुलसीदास को हम महाकवि के साथ साथ समाज सुधारक, नेता और क्रांतिकारी विचारक भी कह सकते हैं। कैसे कहेंगे? तो क्योंकि जिस समय तुलसीदास का आविर्भाव हुआ था, यानी जिस समय उसका जीवन काल था, उस समय मुगल शासकों ने हिंदुओं पर बहुत अत्याचार किया था, जिनसे हमारी धर्म और संस्कृति खतरे में पड़ गई थी। जगह जगह दंगे हो रहे थे। तब तुलसीदास ने धर्म और संस्कृति को बचाने के लिए कई ग्रंथ की रचना की। इनके इन ग्रंथों को पढ़कर लोग जागृत हुए, तब जाकर के सांप्रदायिक तनाव कम हुआ। आगे देखते हैं कि तुलसीदास की रचनाओं में जाति प्रथा का भी खंडन किया गया है। उन्होंने अपनी रचनाओं में यह सिद्ध किया कि भगवान को भजने का अधिकार सभी वर्गों को है। जो भगवान का सच्चा भक्त होगा उसे मुक्ति अवश्य मिलेगी। यानी कह सकते हैं कि तुलसीदास अपनी रचनाओं के माध्यम से धार्मिक कुरीतियाँ, जातिवाद, दंगे फसाद, इन सभी पर खंडन किया है और सभी लोगों को एक सूत्र में, एक माला में पिरोने का प्रयास किए हैं। थोड़ा देखते हैं इनकी प्रमुख ग्रंथ के बारे में। तो हम क्या देखते हैं कि रामचरितमानस के अलावे तुलसीदास के अनेक ग्रंथ उपलब्ध हैं, जिनमें कवितावली, गीतावली, पार्वती मंगल, जानकी मंगल आदि प्रमुख हैं। अतः निष्कर्ष पर यहाँ क्या लिखे हैं कि यहाँ हमने यह जाना कि प्रत्येक व्यक्ति का प्रिय रचनाकार अलग-अलग हो सकता है। मेरे प्रिय रचनाकार गोस्वामी तुलसीदास हैं, जिनकी जीवन की चर्चा ऊपर कर चुके हैं। साथ ही मेरे जीवन का आदर्श भी वही है और उनके नित्य कर्मों को अपने दैनिक जीवन में उतारने का प्रयास करता हूँ। ये था आपका निबंध। ख में क्या आता है कि अपने गांव में कोरोना वैक्सीनेशन हेतु कैंप लगाने के लिए प्रखंड चिकित्सा पदाधिकारी को एक पत्र लिखे। पत्र में आपका मुख्य आता है इसका कि डायग्राम कैसे बनाते हैं नहीं इसको। डायग्राम में क्या है, आपको हर चीज़ एक साइड में लिखना है। यहाँ पर क्या देखें, एक कोरोना वैक्सीनेशन, चूँकि यहाँ पर फ़ायदा आपको एक से अधिक व्यक्तियों को होगा, तो यहाँ पर इसका हम बनाए हैं कि शुरू में जहाँ से लिख रहे हैं वहाँ का एड्रेस डाले हैं, जैसे रामनगर हजारीबाग झारखंड, चूँकि हम भी हजारीबाग से हैं और यहीं पर मेरा जो है वो आर्ट्स का number one coaching Sarvodaya arts classes चलता है और वहाँ पर हम हिंदी का एक टीचर हैं। तो शुरू में लिखे आप लोग, यहाँ का एड्रेस लिख दिए, फिर डेट लिख दिए। अब लिखेंगे किसके पास हम एप्लीकेशन लिख रहे हैं, तो यहाँ लिखे सेवा में प्रखंड चिकित्सा पदाधिकारी, कहाँ का डाले हैं तो कटकम दाग हजारीबाग। विषय क्या है तो कोरोना वैक्सीनेशन हेतु कैंप लगाने हेतु आवेदन। आगे लिखेंगे महाशय, और महाशय दे के यहाँ पर एक थोड़ा सा कोमा देंगे और फिर वहाँ से शुरू करेंगे कि सविनय निवेदन यह है कि मैं रविरंजन कुमार आपके प्रशासनिक क्षेत्र का नागरिक हूँ। मैं यह बताना चाहता हूँ कि हमारे क्षेत्र रामनगर में अभी तक कोरोना वैक्सीनेशन के लिए कोई भी कैंप नहीं लगवाया गया है, जिस कारण से बहुत सारे व्यक्ति अभी तक कोरोना का एक भी डोज नहीं लिए हैं, जिस कारण से आए दिन कोरोना संक्रमण का खतरा बना रहता है। पूरा एक पैराग्राफ कंप्लीट हो गया। आगे लिखे हैं कि अतः आपसे नम्र निवेदन है कि आप हमारे क्षेत्र में एक बार कोरोना वैक्सीनेशन हेतु मेडिकल कैंप अवश्य लगाएं, जिससे अधिक से अधिक लोगों को इसका लाभ मिल सके। इस कार्य के लिए मैं आपका सदैव आभारी बना रहूँगा। एक लाइन छोड़ना है, धन्यवाद, आपका विश्वासी क ख ग। ध्यान क्या देना है कि जो महाशय के बाद लिखते हैं, यहाँ पर कम से कम आपको दो पैराग्राफ में लिखना ही लिखना है। यहाँ दो में ही लिखे हैं, एक और दो, इससे अधिक आप तीन भी लिख सकते हैं, लेकिन प्रयास के चूँकि आप लोग भी इंटर स्तर के हैं, आपका सवाल पाँच नंबर के आता है, तो यहाँ एप्लीकेशन आपको लिखना है पूरा एक पेज में। ये आपका पूरा जो है इसका डायग्राम है, उसके अलावा महाशय के बाद हमको दो पैराग्राफ में लिख देना है। चलिए आगे देखते हैं। ग में क्या है कि समाचार पत्र के संपादक के नाम पत्र लिखिए और बताइए कि आपके शहर में अव्यवस्थित यातायात के कारण अक्सर दुर्घटनाएं होती रहती हैं। चलिए इसके बारे में देखते हैं। यहाँ भी सेम काम किए हैं। पहले लिखे एड्रेस, तो एड्रेस मेरा क्या है, इंद्रपुरी चौक हजारीबाग, और यही चौक में मेरा कोचिंग भी है। डेट है छब्बीस मई 2022। नीचे लिखे हैं सेवा में श्रीमान संपादक महोदय। किसके संपादक हैं तो प्रभात खबर हजारीबाग, पिन नंबर बरासी तिरपन जीरो एक। विषय लिखे हैं तो विषय है कि हमारे शहर की अव्यवस्थित यातायात सुविधा से अवगत कराने हेतु आवेदन।
फिर लिखे नीचे एक लाइन छोड़ के, महाशय सविनय निवेदन यह है कि मैं रवि कुमार आपके संपादकीय क्षेत्र हजारीबाग का निवासी हूँ। निवेदन पूर्वक यह कहना चाहता हूँ कि हमारे यहाँ यातायात व्यवस्था काफ़ी ख़राब है, जिसके कारण आए दिन दुर्घटनाएँ होती रहती है। साथ ही मैं यह भी बता देना चाहता हूँ कि यहाँ ट्रैफिक कोई उचित सुविधा उपलब्ध नहीं है, जिसके कारण आए दिन विभिन्न चौक चौराहों पर जाम, दुर्घटनाएँ, सड़क हादसा जैसी घटनाएँ होती रहती है। एक क्लियर हो गया। आगे लिखे हैं कि अतः आपसे विनम्र निवेदन है कि आप अपने अखबार में हमारे क्षेत्र की लचर यातायात व्यवस्था की खबर को प्रमुखता से छापे, जिससे प्रशासन की नज़र इस पर पड़े और इसमें कुछ सुधार हो। इसके लिए मैं आपका सदैव आभारी बना रहूँगा। सर धन्यवाद, आपका विश्वासी क ख। ये कुछ व्यक्ति यहाँ कमेंट भी क्या करते हैं ना कि सर आपका ये डायग्राम गलत है, ऐसे नहीं बनेगा, सेवा में के बाद इधर से आपका श्रीमान संपादक महोदय होगा, बोलेंगे यहाँ से होगा सर, फिर इधर से होगा विषय सर, फिर यहाँ से होगा। तो देखिए बाबू, आप लोग का ये सब भी सही है, ठीक है, बस आपका पुराना मॉडल हो चुका है और जो आपका न्यू मॉडल आया है उसमें आपको एप्लीकेशन ऐसा ही लिखना है, आपको हर चीज़ एक साइड में ही देना है, तो कंफ्यूजन होने की आवश्यकता नहीं है। जो भी पढ़ाते हैं टीचर आप गलत नहीं बताते हैं तो कभी उल्टा सीधा कमेंट मत कीजिएगा। हाँ, एक बात ज़रूर हम बोलते हैं कि कमेंट कीजिएगा कि आप कहाँ से हैं, ठीक है, तो अपना नाम और शहर का नाम ज़रूर लिख दीजिएगा। बस मेरी ये रिक्वेस्ट है, आपसे प्रार्थना है। चलिए आगे मेरा सवाल है कि प्रतिवेदन का आशय स्पष्ट करते हुए उसकी विशेषताएं लिखें। आंसर लिखे हैं कि प्रतिवेदन को रिपोर्ट करते हैं। किसी घटना या कार्य संबंधी छानबीन, पूछताछ आदि के बाद तैयार किया गया वह जानकारी जो किसी के समक्ष प्रस्तुत करने योग्य हो, प्रतिवेदन कहलाता है। परिभाषा कंप्लीट। आगे लिखें कि वास्तव में प्रतिवेदन एक ऐसा लिखित विवरण है जो किसी कार्य का सही, सीधा और सपाट जानकारी देता है। इसके द्वारा किसी कार्य की जांच स्तर, उसके परिणामों को स्पष्ट रूप से व्यक्त किया जा सकता है। इसकी प्रमुख विशेषताएं इस प्रकार हैं। पहला, यह तथ्यात्मक होता है। दूसरा, तथ्यों का प्रमाणिक होना आवश्यक है या अनिवार्य है। तीसरा, यह कानूनी या वैधानिक दस्तावेज का भी रूप ले सकता है। चौथा, विषय निष्ठता पाई जाती है। और पांचवा, संक्षिप्त, सुगठित और उपयोगी होता है।
यहाँ पर आपका हम चार देखे हैं क्वेश्चन, इसमें केवल आपको दो ही बनाना है। आपको जो इजी लगे उसको बना सकते हैं, इसमें कोई आपत्ति नहीं है। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री का। इसमें लिखा हुआ है कि निम्नलिखित में से किसी एक की सब प्रसंग व्याख्या करें। क में है हार भी तेरी बनेगी मानिनी जय का पताका, राग क्षणिक पतंग की है अमर दीपक की निशानी, है तुझको अंगार सैया पर मृदुल कालीन बिछाना, जाग तुझको दूर है जाना। ठीक है, तो यहाँ पर अगर जहाँ आपका सवाल आएगा कि सब प्रसंग व्याख्या करें, यहाँ तीन पॉइंट रहेगा, प्रसंग, व्याख्या और काव्य सौंदर्य। तो देखते हैं पहले प्रसंग। प्रसंग में लिखते हैं आखिर में जो कविता है का सारांश है, जो काव्यांश है, वो कहाँ से लिया गया है। तो इसमें क्या लिखेंगे कि प्रस्तुत काव्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक अंतरा भागवन में महादेवी वर्मा द्वारा रचित जाग तुझको दूर जाना से लिया गया। इसमें वह स्वाधीनता आंदोलन के समय स्वतंत्रता सेनानियों को प्रेरित करते हुए कहती है कि, चलिए लिखते हैं व्याख्या। व्याख्या में लिखा गया है, अगर तुम हार भी जाओगे तो भी वह तुम्हारे लिए विजय के समान है। तेरा मान सम्मान हारने के बाद ही बना रहेगा, क्योंकि तुमने जो मेहनत किया, तुमने जो टक्कर लिया। एग्जाम्पल देती है कि प्रेमी पतंग के बलिदान के बाद अगर उसका राख बन जाएगा तो वह उसका राख ही उस दीपक के अमर प्रेम की निशानी है। यानी पतंग को पता था कि हम दीपक पास जाएंगे, मेरा हार निश्चित है, हम जो है सो राख बन जाएंगे। फिर भी पतंग जाता है, राख बन जाता है, और जो राख से जो बचता है वही राख दीपक और प्रेम की, जो उसकी पतंग थी वो दोनों के प्रेम की निशानी थी। यही बात यहाँ बोला गया है कि जिस प्रकार से प्रेमी पतंग के बलिदान के बाद जब प्रेमी पतंग नष्ट हो जाता है तो उसका केवल राख बचता है और वही राख उस दीपक की प्रेम की निशानी होती है। उसी प्रकार से तुम जाओ, अगर तुम हार भी जाओगे ना तो तुम्हारी हार भी यहाँ पर विजय कहलाएगी। आगे क्या बोला गया है कि तुमको तो अंगार रूपी सैया पर, जो यहाँ पर अंगार रूपी सेज है उस पर तुमको कोमल कालीन बिछाना है और तुम उठो, तुमको भी बहुत दूर जाना है। बात करेंगे काव्य सौंदर्य की, तो यहाँ पर पहला है कि भाषा तत्सम प्रधान खड़ी बोली है। आगे कविता में संगीतात्मकता है। आगे लाक्षणिकता, चित्रमयता और बिंबधर्मिता का चित्रण है। चौथा व्यंग प्रधान शैली का प्रयोग किया गया है। अब देखते हैं ख में है, छोटे छोटी मोती जैसे उसके शीतल तुहिल कणों को मानसरोवर के उन स्वर्णिम कमलों पर गिरते देखा है, बादल को घिरते देखा है।
यहाँ देखते हैं प्रसंग में तो क्या लिखे हैं कि प्रस्तुत काव्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक अंतरा भागवन में, क्योंकि मेरा अंतरा भागवन अभी चल रहा है, तो अंतरा भागवन में नागार्जुन द्वारा रचित बादल को घिरते देखा है से लिया गया। इसमें कवि वर्षा ऋतु के आगमन के पश्चात होने वाले परिवर्तन तथा मेघ की विभिन्न छवियों का प्रकृति पर पड़ने वाले प्रभावों का वर्णन करते हुए कहते हैं कि क्या कहते हैं उसको देखें हैं व्याख्या में। यहाँ लिखा गया है कि मैंने वर्षा की छोटी छोटी मोती जैसे बूंदों को, जो वर्षा की बूंदें गिरती है वो उसकी बूंदें छोटे छोटे मोती के समान लगती है, जो एकदम सफ़ेद बर्फ के समान ठंडे होते हैं। और जब यह बूंद जो आपका मानसरोवर झील है, तो उस मानसरोवर के झील के कमल के फूल पर गिरते हैं, तो इस दृश्य को कवि ने अपने आंखों से देखा। आगे बोलते हैं कि मैंने बादल को घिरते देखा, अर्थात इस समय का दृश्य काफ़ी आनंदमयी एवं मनमोहक लगता है और इसी बात को जो है सो कवि अपने काव्यांश में बताए। देखते हैं काव्य सौंदर्य। तो पहला है कि भाषा खड़ी बोली है। आगे छोटे छोटे में पुनरुक्ति अनुप्रास अलंकार है। आगे कविता की भाषा सरल एवं सहज है और फोर कविता में संगीतात्मकता है। क्वेश्चन नंबर फोर है, इसमें लिखा गया कि निम्न में से किन्हीं दो प्रश्नों को उत्तर दें। आपको यहाँ पर तीन प्रश्न मिलते हैं। क्या में है, सपने को सत्य के रूप में ढालने के लिए कवित्री ने किन यथार्थपूर्ण स्थितियों का सामना करने के लिए कहा है। देखिए जो सवाल है इसका उत्तर लिखने का बहुत सारा आइडिया है, लेकिन चूंकि मेरा सवाल यहाँ तीन नंबर के था तो उसी अकॉर्डिंग यहाँ पर आंसर लिखे हैं। तो पहला क्या लिखे हैं यहाँ पर कि यह प्रश्न हमारी पाठ्यपुस्तक अंतरा भागवन में महादेवी वर्मा द्वारा रचित सब आँख के आंसू उजले से अवतरित है। इसमें कवित्री ने कहा है कि हर व्यक्ति के मन में एक सपना होता है और वह सपना जो है उसमें सत्य का अंश अवश्य रहता है। यानी हम जो सपना देखते हैं उस सपना सच हो सकता है, उसमें सच की अंश है। बशर्ते क्या है कि आप जो है यानी अर्थात व्यक्ति जो है वो अपनी लगन, हिम्मत और कर्मों से सपने को सत्य में ढाल सकता है। यानी अगर व्यक्ति मेहनत करेगा, लगन करेगा, अपना अच्छा काम करेगा तो उसका सपना भी सत्य में बदल सके। इसके लिए उदाहरण देते हैं वो दीपक और फूल का। क्या बोलते हैं, दीपक जलकर रोशनी फैलाता है तो फूल खिलकर सुगंध देता है। दोनों पक्के संगे, लेकिन न तो दीपक खिल सकता है न ही फूल जल सकता है। जिस प्रकार से दीपक रोशनी देता है उसका काम ही रोशनी देना है, फूल क्या है खिलकर सुगंध देता है। दीपक कभी चमकने के लिए न तो खिल सकता है और फूल न तो कभी जल सकता है। अर्थात हर व्यक्ति में एक अलग विशिष्ट गुण होता है, तो उसी गुण को पहचान करके व्यक्ति जो है सत्य को पा सकता है, व्यक्ति अपने सपने को पूरा कर सकता है। अर्थात यहाँ पर बोला गया है कि सबकी अपनी अपनी विशेषता है और उसी के आधार पर हम सपने को सत्य में ढाल सकते हैं। यानी केवल यहाँ देर है तो अपने अंदर की विशेषता को, अपने अंदर की गुण को पहचानने की देर है। ख है, नींद उचट जाती है। कविता के आधार पर बताइए कि कवि ने, यानी कवि के दृष्टि में बाहर का अंधेरा भीतरी दुस्वप्नों से अधिक भयावह क्यों है। लिखे आंसर, कवि ने नींद उचट जाती है कविता में बाहर के अंधेरा को भीतरी दुस्वप्नों से अधिक भयावह बताया, क्योंकि भीतरी दुस्वप्नों से तो केवल आँख खुलती है ना, और उससे हम केवल चौंकते हैं, लेकिन बाहर का अंधेरा और अधिक भयावह है, इसमें रोशनी नहीं आती, केवल उसके आने की आवाज़ आती है। तो हम क्या देखते हैं कि हमारे दैनिक जीवन में जो है वो सुख रूपी रोशनी कभी आता ही नहीं है, केवल हमको दुख ही दुख मिलता है और हमको जो है केवल अंधेरा ही अंधेरा मिलता है। यानी कहने का मतलब है कि जो हम सपना देखते हैं रात को, जो अंदर का सपना, तो सपना आज नहीं कल तो तुम्हारा गायब हो जाएगा ना, नींद खुला स्वप्न गायब, लेकिन जो बाहर का अंधेरा है वह कभी गायब नहीं होता है, वो तुम्हारा जीवन में हमेशा चलते रहता है। इसलिए जो है सो कवि भीतरी दुस्वप्न से अधिक भयावह बाहरी अंधेरा को बताए हैं। ग में है कि पत्नी की आंखें आंखें नहीं हाथ है जो मुझे थामे हुए हैं, से कवि का क्या आशा है, घर में वापसी कविता के आधार पर लिखें। तो यहाँ पर क्या देखते हैं, कवि बोले हैं कि पत्नी की आंखें आंखें नहीं हाथ है जो मुझे थामे हुए। इसमें कवि कहते हैं कि पत्नी केवल देखती नहीं है बल्कि वे हर स्थिति में कवि का सहारा देती है। हम क्या देखते हैं कि आँख का काम है केवल देखना, लेकिन पत्नी क्या होती है, देखती नहीं है, कवि के हर छोटे बड़े कामों में उनका सहारा देती है, उनका समर्थन करती है। वह परिवार को गिरने एवं टूटने से बचाती है, वह हर संकट में कवि का मदद करती है तथा परिवार के उत्तरदायित्वों को सफल बनाती है। अतः उनकी पत्नी ने कवि एवं उनके परिवार को थाम रखा है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव है, इसमें भी लिखा है कि निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों के उत्तर दें। यहाँ भी आपको तीन प्रश्न मिलेगा। क में है, स्त्री समानता को प्रतिष्ठित करने के लिए ज्योतिबा फुले के अनुसार क्या क्या होना चाहिए। यहाँ पर देखते हैं कि प्रस्तुत प्रश्न जो है वो सुधा अरोड़ा द्वारा रचित ज्योतिबा फुले से लिया गया है, जिसमें ज्योतिबा ने स्त्री समानता को प्रतिष्ठित करते हुए बताते हैं कि पहले क्या बोले कि उन्होंने सर्वप्रथम नई विवाह पद्धति को जन्म दिया, जिसमें ब्राह्मण का स्थान ही हटा दिया। और उन्होंने स्त्री समानता को लाने के लिए जो पहले विवाह पद्धति थी उसको हटा करके वहाँ फिर से नया पद्धति को लाते हैं, जिसमें बोलते हैं ब्राह्मण को हटा देंगे। क्योंकि उनका मानना था कि जो वहाँ मंत्र पढ़ता ब्राह्मण लोग, वो तुम्हारा कहीं ना कहीं पुरुष प्रधान था, और इसके लिए फिर शायद महिलाओं का शोषण होता होगा, तो इसलिए वो जो है सो एक नई विवाह पद्धति को लाते हैं। और क्या देखते हैं कि वह जो ऐसे पुरुषों से शपथ लेते थे कि उसे उसका अधिकार दोगे और उसे अपनी स्वतंत्रता का अनुभव करने दोगे। यानी यहाँ कहा गया है कि विवाह के समय सुधा अरोड़ा ने नियम बनाया कि हम पुरुष शपथ लेंगे। शपथ क्या लेंगे कि उनकी जो पत्नी होने वाली है उसको उसका अधिकार देंगे और उसकी स्वतंत्रता का भी हनन नहीं करेंगे और उसे भी जो है सो पुरुषों के भांति स्वतंत्र रहने देंगे। आगे है स्त्री शिक्षा पर अधिक बल देना चाहिए। उनका मानना था सुधा अरोड़ा और ज्योतिबा फुले का कि हम जो है सो अगर स्त्री को पढ़ाएंगे तो पूरा समाज साक्षर बनेगा, अतः उन्होंने जो है से स्त्री शिक्षा पर अधिक बल दिया। आगे है मेरा क्वेश्चन कि चल ये लोग मारा घर न बनने देंगे। सुखिया के इस कथन के आधार पर खानाबदोश कहानी का मूल संवेदना को स्पष्ट कीजिए। क्या देखते हैं कि प्रस्तुत प्रश्न हमारी पाठ्य पुस्तक अंतरा भाग वन में ओम प्रकाश वाल्मीकि द्वारा रचित खानाबदोश से लिया गया है। क्या देखते हैं कि इसमें जब मानो और सुखिया भट्टे के मालिक के बेटे सूबे सिंह के शोषण के शिकार हो गए थे, तब वे कहीं और जाने का निश्चय करते। यानी हम क्या देखते हैं कि यहाँ पर जो है सो एक मजदूर के शोषण का जिक्र किया गया। होता क्या है कि सुखिया और मानो दोनों पति पत्नी थे और वह जो है सो एक ईंट भट्टे पर काम करते हैं। अचानक क्या होता है कि एक दिन जो है सो ईंट भट्टे पर भट्टे के बेटा यानी भट्टे के मालिक का बेटा जिसका नाम सूबे सिंह था वह आता है और वह जो है से मानो पर कुछ बुरी नज़र डालता है, लेकिन मानो उसके बहकावे में नहीं आती है। तब यहाँ पर सूबे सिंह जो है से उनको परेशान करना शुरू करता है और इतना परेशान करता है कि अंत में वो सब जो है सो भट्टे पर से चले जाना ही उचित समझते। इस कथन में जो है सो इस कहानी के मुख्य रूप से मजदूरों के शोषण के बारे में बताया गया है कि किस प्रकार समाज में सूबे सिंह जैसे ताकतवर लोग मजदूरों का शोषण करते हैं और उसे अंत में कहीं पलायन करने के लिए विवश कर देते हैं।
इसकी बात करेंगे तो हम क्या देखते हैं, इस कहानी में मुख्य रूप से मजदूरों का वर्णन किया गया। इनकी मूल संवेदना ही है कि समाज में जो व्यक्ति अमीर है, जो थोड़ा रईस है, जो थोड़ा ताकतवर है, वो सुखिया और मानो जैसे गरीब लोगों का शोषण करते हैं और उसे इतना तंग करते हैं कि बेचारा जो है अंत में हार मान लेता है और जो ऐसे कहीं और जाने का निश्चय कर लेता है। और समाज की सच्चाई यही है और इसी को दिखाने के लिए ओम प्रकाश वाल्मीकि जी ने खानाबदोश कहानी का रचित किए हैं, उनका वर्णन किए हैं। देखते हैं आगे सवाल है कि देश में सब प्रकार की उन्नति हो, इसके लिए लेखक ने जो उपाय बताए हैं उसमें किन्हीं तीन का उदाहरण सहित उल्लेख करें। क्या देखते हैं कि यह जो प्रश्न है वह हमारी पाठ्यपुस्तक अंतरा भाग वन में भारतेंदु हरिश्चंद्र द्वारा रचित भारतवर्ष की उन्नति कैसे हो सकती है से अवतरित है। इसमें लेखक ने भारतवर्ष की उन्नति के कई उपाय बताए हैं जो इस प्रकार से। पहला क्या है कि बच्चों का छोटेपन में विवाह नहीं करना चाहिए और इन्होंने सबसे पहले बाल विवाह पर रोक लगाने का आह्वान किया। आगे कुलीन प्रथा, यानी कहने का मतलब है जातिवाद, जाति प्रथा और बहुविवाह। पहले क्या था ना कि एक पुरुष जो है वो एक से अधिक विवाह करता था, उसको बोलते हैं बहुविवाह। प्रथा पर रोक लगानी चाहिए। यानी इनका मानना है जो समाज में जातिवाद है पहले उसको हटा, जो समाज में बहुविवाह प्रथा है उसको हटा, तभी मेरा भारत देश महान बन सकता है। आगे है मुसलमान भाई हिंदुस्तान में बसकर हिंदुओं को नीचा समझना छोड़ दे। कहानी में बताया गया है कि कुछ मुसलमान लोग, खास करके यूपी के लखनऊ के मुसलमान, ये मानते थे कि हम लोग नवाबी जीवन में जी रहे हैं, हम लोग नवाब हैं, और वो जो है हिंदुओं को नीच समझते थे। तो लेखक यहाँ बोले कि जो मुसलमान भाई लोग हैं उससे आग्रह कि आप हिंदुस्तान में बसे, पाकिस्तान में नहीं है, ठीक है, और हिंदुस्तान हिंदुओं के हैं, तो आप हिंदुस्तान में रह करके जो है हिंदुओं को नीचा समझना छोड़ दीजिएगा, और जिस दिन ऐसा कर लीजिएगा मेरा भारत देश महान बन जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि ओम प्रकाश वाल्मीकि अथवा सुदामा पांडे की दो रचनाओं के नाम लिखें। बात करेंगे ओम प्रकाश वाल्मीकि, इनकी दो रचना है सलाम और झूठन। सुदामा पांडे जिसको बोलते हैं धूमिल, तो इनकी दो रचना है बांसुरी जल गई, संसद से सड़क तक। आगे लिखा हुआ है क्वेश्चन सात है, और यह आपका जो क्वेश्चन है वो सेकेंड बुक अंतराल भागवन से है। तो यहाँ लिखा गया है लेखक जन्मजात कलाकार हैं। हुसैन की कहानी अपनी जवानी आत्मकथा में सबसे पहले यह कहाँ उद्घाटित होता है। तो हम क्या देखते हैं कि लेखक जब जाता है ड्राइंग स्कूल में ड्राइंग सीखने के लिए, तो वहाँ पर ड्राइंग मास्टर मोहम्मद अख्तर ने स्कूल के ब्लैक बोर्ड पर एक सफ़ेद चौक से बहुत बड़ी चिड़िया बनाई थी तथा लड़कों को उस चिड़िया की हूबहू नकल करने के लिए कहा। ऐसे में क्या देखते हैं, जो हमारे यहाँ पर मकबूल जी हैं, जो लेखक हैं, वो लेखक जो हैं उस चिड़िया को हूबहू अपनी स्लेट पर उतार देते हैं। ऐसा लगता है कि मानो वह चिड़िया जो ऐसे बोर्ड पर उतर करके उसके स्लेट पर ही बैठे गए। ऐसे में क्या होता है, सब खुश होते हैं और मकबूल जी को यानी लेखक को यहाँ पर फूल का फूल यानी दस में दस नंबर मिलते हैं। इससे यह साबित होता है कि लेखक जन्मजात ही कलाकार है, कि बिना ट्रेनिंग के वह जो है इतना अच्छा ड्राइंग कर दिया। अथवा में है कि लेखक ने अलग अलग व्यक्तित्व वाले अपने पांच मित्रों के शब्द चित्र प्रस्तुत किए हैं। अलग अलग व्यक्तित्व के बावजूद ये घनिष्ठ मित्र हैं कैसे? यहाँ पर क्या देखते हैं कि प्रस्तुत प्रश्न जो है वह हमारी पाठ्य पुस्तक अंतरा भाग टू में मकबूल फिदा हुसैन द्वारा रचित हुसैन की कहानी अपने जवानी से अवतरित है। यहाँ पर क्या देखते हैं कि लेखक जो है अपने पांच मित्र का वर्णन किया, जिसमें काफ़ी गुण अलग अलग थे, लेकिन फिर भी वो सब घनिष्ठ मित्र हैं। क्यों? तो पहला आता है कि वे सभी एक ही धर्म के लोग थे, यानी सारे व्यक्ति यहाँ मुस्लिम थे। आगे है सभी शारीरिक दृष्टि से स्वस्थ और मजबूत थे, और आगे वे सभी खुश मिजाज थे। और इन्हीं तीनों समान गुण होने के कारण पांचों जो व्यक्ति हैं वो आपस में घनिष्ठ मित्र थे। क्वेश्चन नंबर आठ है कि कला के प्रति लोगों का नज़रिया पहले कैसा था? तो हम क्या देखते हैं कि पहले कला के प्रति लोगों का नज़रिया अच्छा नहीं था। उस समय कला का कोई विशेष महत्व नहीं था। लोग अपनी बेटी को आर्ट का शिक्षा नहीं दिलवाना चाहते थे, उसे केवल समय की बर्बादी करने वाला ही मानते थे। वर्तमान में क्या देखते हैं कि अब जो है सो कला के प्रति लोगों का नज़रिया बदल गया। अथवा में क्या है कि मकबूल बचपन में गुमसुम क्यों रहने लगा था? तो हम क्या देखते हैं कि लेखक जो कि खुद मकबूल है, तो लेखक को अपने दादाजी से बेहद लगाव था, लेकिन दादाजी की मृत्यु हो जाती है, जिसे वो गुमसुम रहने लगा। वह दिन भर दादा के कमरे में ही बंद रहता था, वहीं सोता भी था, और सोने के बाद बिस्तर पर वो जैसे दादाजी की भूरी अचकन ही ओढ़ता था, मानो कि दादाजी ही सो रहे हैं और किसी से बातचीत नहीं करता था। अर्थात कह सकते हैं कि लेखक के बचपन के यानी लेखक के बचपन में उनके दादाजी के मृत्यु के बाद वह हमेशा गुमसुम रहने लगे।
ये था आपके सारे प्रश्नों का उत्तर। कसम से बोल रहे बहुत मेहनत करना पड़ा, क्योंकि आप लोग के लिए हम अच्छा कंटेंट लाने का प्रयास करते हैं। बहुत सारे यूट्यूब में क्या देखते हैं, क्वेश्चन लिए दो लाइन आंसर लिख दिए और दे दिए, तो वैसा नहीं। हम चाहते हैं कि आप लोग अच्छा से पढ़िए ताकि आप लोग को ये नोट से इतना बेहतर लगे, एग्जाम में लिख के आइए तो आप लोग का फुल का फुल नंबर मिले। और आपको बेहतर नोट्स देने के लिए हम इतना मेहनत किए हैं और थोड़ा वीडियो इसी कारण से मेरा लेट हुआ है। तो खैर कोई बात नहीं, अगर पढ़ने वाले होंगे तो मन से पढ़िएगा। बाकी आप लोग से यही प्रार्थना है कि आप लोग केवल कमेंट कीजिएगा कि हम कहाँ से हैं और नाम क्या है, ताकि हमको अनुभव आए कि झारखंड के किस किस क्षेत्रों में मेरा वीडियो जा रहा है। उसके अलावा अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा होगा तो लाइक कर दीजिए, साथ ही अपने college group, school group, friend group सभी में शेयर करिए, ताकि आपके फ्रेंड सभी लोग, आपके कॉलेज के लोग, आपके भाई बहन सब इसको देखें और फिर उनका भी एग्ज़ाम अच्छा जाए। ठीक है, मिलेंगे आप सेट नंबर टू में। धन्यवाद, बहुत लेट हो गया है। ये आपका जो आंसर तैयार हुआ है वो हुआ है सर्वोदय आर्ट्स क्लासेस हजारीबाग के द्वारा। और यह कोचिंग जो है मेरा खुद का कोचिंग है। यहाँ पर हम लोग कुल पाँच टीचर पढ़ाते हैं, यानी हर विषय का आपको अलग अलग टीचर मिल जाएंगे। ठीक है, ठीक है, मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।